आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। कोशिका द्रव्य यानि साइटो प्लास्म के बारे में। कोशिका के सभी अंगक जैसे माइटो कॉंट्रिया, गौलजी उपकरन, लवसोम आदी इसी कोशिका द्रव्य में तेरते रहते हैं। और इन कोशिका अंगको की जरुवत मन प्रोटीन इसी में तेरते हुए उन तक पहुशती है। ये कोशिका की बनावट को ही बनाये रखता है। इसमें वो सभी रसायने क्रियाय होती हैं, जिससे कोशिका जीवित रहती है। चलिए, अब हम केंद्रक के बारे में चानेंगे। केंद्रक यानी नियूकलियस। पादप और जन्तू दोनो कोश्काओं में जो बीच ओ बीच गोलाकार चीज है ना। दोस्तो आपको क्या लगता है? वो क्या है? जी हाँ, वही केंद्रक है। यह कोश्का का केंद्र है, जहां से सभी चीजें निर्देशित की जाती होंगी। दोस्तो जिस तरह से हमारे शरीर में मस्तिश्क, शरीर की सभी प्रक्रियाओं जैसे स्वशन, पाचन, उत्सर्चन, देखना, चलना और सुनना आधी को निर्देशित और नियंत्रित करता है। उसी तरह से कोश्का का केंद्रक कोश्का की सभी प्रक्रियाओं को निर्देशित और नियंत्रित करता है। अगर हम केंद्रक को थोड़ा और बड़ा करके देखें, तो… दोस्तों आपको देखने से लग गया होगा, कि एक गोल अकार कोशिकांग है, इसकी बारी संरशना दो परत वाली छिल्ली होती है, जिसे केंद्रक छिल्ली बोलते हैं, जिस तरह से कोशका की बाहरी परत कोशका जिल्ली होती है ना, बिल्कुल वैसे ही तो दोस्तों क्या इसका काम और इसकी संडशना कोशका जिल्ली की तरह ही होता होगा जी हाँ, इसका काम और संडशना कोशका की कोशका जिल्ली की तरह ही होता है जो केंदर के अंदर के चीजों को कोशिका के बाकी अंगकों से अलग रखता है आपको इसकी परत में छोटे-छोटे छिदर दिख रहे होंगे इन्हें केंदर की ये छिदर यानी Nucleus Pores कहते हैं केंदर के अंदर भी जैली की तरह दरल दरव्य होता है जिसे केंद्र कीये द्रव्य यानी नूकोप्लाज्म कहते हैं दोस्तों क्या ये केंद्र कीये छिद्र, कोश का द्रव्य और केंद्र कीये द्रव्य को मिलते होंगे? सोचिए? जी हाँ इन छोटे-छोटे केंद्र की ए छिद्रों से केंद्र की ए द्रव्य बहार आता है और कोश की द्रव्य से मिलता है तब इस द्रव्य को जीव द्रव्य बोला चाता है केंद्रक के बीच ओ बीच एक गोलाकार भाग दिखाई देता है उसे केंद्रका यानि नूकलियोलस कहते हैं अब हम केंद्रक के कारे के बारे में चानेंगे वैसे तो आप लोग केंद्रकारे को समझी चुके होंगे कि ये कोशिका है जो सभी चया पचय गतिविधियां यानि metabolic activities जैसे उर्जा का निर्माड़ादी को नियंत्रन यानि control और निर्देशित करता है ये कोशिकाओं के संपूर्ण विकास और संपूर्ण परीपकन यानि mature को निर्थारित करता है ये कोशिकाओं के प्रजनन में भी बहुती बहतवपोण योगदान देता है दो नई कोशिकाओं का निर्मार करती हैं। इस तरह से कोशिका प्रश्णन से जो नई कोशिका बनती है ना, उसमें सूचनाई और निर्देश केंदरक के जरीए ही जाते हैं। चलिए, इससे समझते हैं। दोस्तों, आपको केंदरक के धागे की तरहा, यानि thread-like सनरश्णा दिखाई दे रही है। इनहीं क्रॉमैटिन कहते हैं। दोस्तों, क्या आप क्रॉमैटिन के बारे में जानते हैं। नहीं, कोई बात नीं। चलिए, इसके बारे में जानते हैं। ठीक है? अब हम इस धागे की तरहाँ सनरशना को गौर से देखते हैं यहाँ कॉयर क्रोमाटिन की सनरशना को बताया गया है दोस्तों आपको बीच में जो dots दिख रहे ना, ये एक protein है जिसे histone protein बोलते हैं और इस धागे की सनरशना को DNA बोलते है DNA का फुल फॉर्म होता है तो क्रोमाटिन की संरशना के लिए बोल सकते हैं क्रोमाटिन DNA यानि डियोक्सी राइबो न्यूकलिक एसिड और प्रोटीन से मिल कर बना होता है लेकिन दोस्तों ये DNA क्या होता है क्या आपने कभी सुनाय ये नाम आप लोगों ने फिल्मों या सीरियल्स में सुनाई होगा DNA टेस्ट के बारे में जब भी फिल्मों या सीरियलों में बच्चों के माता-पिता का पता करना होता है तब ये DNA टेस्ट करवाया चाता है चलिए इसी DNA के बारे में समझते हैं सबसे पहले DNA की संरशना देखते हैं, तो दोस्तों ये है DNA की संरशना, ये जो chain की तरह संरशना के बीच में आप जो coding देख रहे हैं न, वो सूचनाई यानि निर्देश हैं, सूचना जैसे कोशिका की संरशना कैसे होगी, उसमें क्या-क्या काम होगा, और शरीर की भी संरशन कैसे होगी, आदि, जिस तरह से एक बुक में सूचनाई होती है न, उसी तरह से DNA में कोशिका से संबंदिस सूचनाई या निर्देश होते हैं, तो हम लोग कह सकते हैं कि DNA अडू में कोशिका की संरशना, निर्माण और संगठन की आवशक सूचना होती है, दोस्तों DNA में ज जीन क्या करता होगा, सोचिए, चलिए दोस्तों, हम आपको पताते हैं, देखे, जब भी कोई कोशिका का विभाजन होना होता है, तब ये क्रोमाटिन संगठित होके इस तरह की संरशना बना लेते हैं, इसे क्रोमोसोम कहते हैं, अब आप कोशिका के केंद्रक में बहुत सा देख सकते हैं। इसका यही मतलब है कि कोश्क का विभाजित होने वाली है। और जब कोश्क का विभाजित होती है ना, तो क्रोमोसोम के कुछ भाग नई कोश्का में चले जाते है। तो देखा दोस्तों, आपने DNA के जीन के जरिये सूचनाय और निर्देश नई कोशका में चली जाती हैं। तो कह सकते हैं कि वंशान उक्रम में सूचना DNA के जीन के जरिये जाती हैं। इस तरह बच्चों में माता-पिता से सूशनाय या निर्देश DNA के जीन के जरीए आते हैं। अब दोस्तों आपको ये भी पता चल गया होगा कि फिल्मों या सीरियल्स में DNA टेस्ट करवाने से क्या होता है। है ना? यही केंद्रक और उसके कारे हैं। अब दोस्तों ये समझेंगे केंद्र की एक क्षेत्र उपस्तिती के आधार पर कोशका के प्रकार। लेकिन ये केंद्री की एक क्षेत्र क्या होता है? चलिए इससे भी समझते हैं। दोस्तों कुछ जीव जैसे कि बैक्टिरिया इनमें केंद्र की एक शेत्र सही से नहीं होता है यानि इनमें केंद्र का जिल्ली नहीं होती है सिर्फ प्रोमैटिन ही होता है जुसे केंद्र काय कहते हैं और ऐसे जीवों को प्रोकेरियोट कहते हैं उन कोशका को प्रोकेरियोट का मतलब है प्रो, आधी या पूर, केरियोट, केंद्रक और इन कोशकाओं में जातर कोशका अंगक नहीं होते हैं और दोस्तों, जिन कोशका में केंद्रक जली पाई जाती है ना उन्हें youcariotic कोशिका यानि यू केरियोटिक सेल कहते हैं और इनमें सभी कोशिका अंगक होते हैं जैसे पादप कोशिका और जन्तु कोशिका सारांश तो दोस्तों हमने इस वीडियो में कोशिका द्रव्य और केंद्रक के बारे में जाना कोशिका द्रव्य एक जैली की तरहां तरल्पदार्थ है जिसमें सभी कोशिका अंगक तरते हैं और केंद्रक में उपस्थिट DNA में कोशिका से सम्मंधित सूचनाय होती हैं और ये सूचनाय जीन के जरीए नई कोशिकाओं में जाती हैं कोशिकाओं में केंदरी की एक शेतर में जिल्ली की उपस्थिती के आधार पर दो तरीके की कोशिकाए होती है पहली प्रोकेरियोटिक कोशिका यानि प्रोकेरियोटिक सेल दूसरी यूकेरियोटिक कोशिका यानि यूकेरियोटिक सेल आगे हम कोश का अंगकू के बारे में चानेंगे